बहुत बहुत स्वागत है जी आपका आज की वीडियो में। तो आज आपकी फरमाइश पे मैं लेके आया हूँ तिरपन दस gear pro four wheel drive जो की कंपनी का नया मॉडल आया है गियर प्रो के अंदर। तो इस TRACTOR का हम रिव्यू करेंगे पूरा पूरा आपको एक एक चीज़ इस TRACTOR की मैं बताऊंगा। गियर प्रो के अंदर क्या खासियत है, क्या ऐसे फीचर हैं जो आपको इस TRACTOR के अंदर दूसरों से अलग मिलेंगे। तो आ, सबसे पहले आप सब जितने भी वीडियो देख रहे हो, जिस जिसने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लो ताकि जो John Deere के आने वाले अपडेट आपको मिल जाएं। तो आगे बढ़ते हैं। तिरपन दस वो TRACTOR है जो John Deere का भारत के अंदर जिससे जिस मॉडल से John Deere की पहचान बनी थी। तिरपन दस सन 2000 के अंदर जब पहला TRACTOR company ने लॉन्च किया था तो पहला TRACTOR तिरपन दस ही लॉन्च किया था। आज इस TRACTOR के अंदर बहुत सारी टेक्नोलॉजी है और मैं आपको वन बाय वन उस टेक्नोलॉजी का सबका आपको आ, उसके बारे में बताऊंगा। तो आप वीडियो के साथ जुड़े रहो एंड तक, इसकी सारी विशेषताएं आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगा मैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे TRACTOR के, अगर आप देखते हो एक TRACTOR को तो वो TRACTOR पांच हिस्सों में बटा होता है। पांच हिस्से कौन-कौन से? आ, आपका फ्रंट वाली साइड, आपकी बैक वाली साइड और TRACTOR का लेफ्ट साइड और राइट साइड। और सबसे मेन जो पॉइंट है वो है TRACTOR का प्लेटफार्म, जहाँ पे कोई भी इंसान TRACTOR को बैठ के चलाता है, ड्राइव करता है। तो मैं सबसे पहले आपको फ्रंट में ले जाता हूँ। तो फ्रंट में इस TRACTOR के क्या-क्या सिस्टम जो है आ रहे हैं। तो सबसे पहले फ्रंट के अंदर आप अगर देखते हो तो इस TRACTOR में फोर व्हील ड्राइव जो है ट्रांसमिशन दिया हुआ है। फोर व्हील ड्राइव ट्रांसमिशन क्या चीज़ है? फोर बाई फोर जिसको हम बोलते हैं, एम एफ डब्ल्यू जिसको हम बोलते हैं। तो ये जो सिस्टम है, ये फीचर एक ऐसा फीचर है जो कि आपके TRACTOR की प्रोडक्टिविटी को और ज़्यादा बढ़ा देता है। फोर बाई फोर TRACTOR के अंदर लाने का रीज़न ये रहता है कि जो TRACTOR आपका नॉर्मल TRACTOR आपका जो काम करता है, फोर बाई फोर आपका उससे अच्छा काम करता है, क्योंकि ये TRACTOR स्लिपेज बहुत कम करता है। तो सबसे पहले आपको फोर बाई फोर इसमें दिख रहा है। उसके अलावा अगर मैं आगे बात करूं तो इसका सिंगल पीस हुड जो कंपनी इसके अंदर John Deere में आप कोई भी TRACTOR देखोगे तो आपको सिंगल पीस हुड ही TRACTOR के अंदर मिलेगा। तिरपन दस का लोगो आपको मिल जाएगा, John Deere का लोगो। और सबसे मेन चीज़ जिसके बारे में हम इस वीडियो में सबसे खास चर्चा करेंगे वो है गियर प्रो। तो गियर प्रो का लोगो आपको इस TRACTOR के अंदर मिल जाता है। उसके आगे मैं बॉर्नट ओपन करूं तो बॉर्नट ओपन करने के लिए हमें यहाँ पे एक लॉक दिया हुआ है, तो लॉक से इसका बॉर्नट हम ओपन करेंगे। और आगे क्या देखेंगे, तो बॉर्नट ओपन होने के बाद जो हमें अंदर अगर आप देखोगे तो इसके गैस स्टड दोनों साइड में लगे हुए हैं बॉर्नट के अंदर, और ये फुली हैवी फाइबर से बना हुआ जॉन डियर का बॉर्नट आता है। इससे क्या है, एक तो ट्रैक्टर का इंजन को जो गर्मी है उसको ऊपर कंट्रोल रहता है, दूसरी चीज़ इसका कलर कभी नहीं जाता। तो आगे मैं बात करूं ड्राई टाइप एयर फिल्टर, जो कि जॉन डियर 20 साल से यूज़ कर रहा है ट्रैक्टर के अंदर। ड्राई टाइप एयर फिल्टर इस ट्रैक्टर के अंदर लगा हुआ है। ड्राई टाइप एयर फिल्टर के साथ साथ सेंसर लगा हुआ है। उसके बाद आपका ट्रैक्टर, इसके अंदर एक खास टेक्नोलॉजी इंजन के अंदर और दी हुई है, तो जब मैं इंजन के ऊपर आऊँगा तो आपको वो भी बताऊँगा। तो आगे की मैं बात करूँ तो इसके अंदर एयर कूलर और डीजल कूलर ये दोनों आपको आगे मिल जाते हैं, और उसके बाद बैटरी मिल जाती है आपको आगे ट्रैक्टर के। उसके बाद हम चलते हैं डायरेक्ट, ये हो गया आगे वाला पूरा हिस्सा। उसके बाद मैं बात करूं इसके इंजन की, तो सबसे बड़ा इस ट्रैक्टर के अंदर इंजन में भी बहुत बड़ा चेंजेस आया है। गियर प्रो के अंदर आप तीन ट्रैक्टर कंपनी ने लॉन्च किए थे, बावन दस हो गया, तिरपन दस हो गया और चौवन जीरो पाँच हो गया। ये तीनों ट्रैक्टरों के अंदर अभी ई सीरीज़ के अंदर जो पहले ट्रैक्टर में चौबीस सौ R P M rated engine आता था, अभी इस ट्रैक्टर के अंदर आपको इक्कीस सौ रेटेड आरपीएम जो है इंजन मिलेगा। गियर प्रो के अंदर वापस से बता दूं, गियर प्रो के अंदर आपको जितने भी ट्रैक्टर जॉन डियर के मिलते हैं आपको इक्कीस सौ रेटेड आरपीएम के आपको जो ट्रैक्टर मिलेंगे। इसके अंदर जो इंजन की खासियत इसकी ये है, पहली चीज़ तो इंजन के अंदर कंपनी ने सुधार ये किया है कि ये ट्रैक्टर अब डीजल जो दूसरे ट्रैक्टरों से कम खाएगा। पहले जो 50 हॉर्स पावर पचपन हॉर्स पावर का जो तिरपन दस आता था, उसका जो फ्यूल कंजप्शन था उससे ये डीजल कम लेगा, क्योंकि इसका आरपीएम कंपनी ने कम किया है। दूसरी चीज़, इस ट्रैक्टर के अंदर पहले कस्टमर बोलते थे जी एल एल टी मॉडल है, तो एल टी मॉडल जो ट्रैक्टर थे वो डीजल कम खाते थे, पावर ज़्यादा करते थे, तो उसके ऊपर भी कंपनी ने काम किया है। तो इस ट्रैक्टर के अंदर आपको पहले की तरह पेंसिल नोजल वाला जो हेड आपको इस इस ट्रैक्टर के इंजन के अंदर लगाया है, तो वो चीज़ को भी ध्यान में रखते हुए बहुत अच्छे से इस इस ट्रैक्टर का इंजन का जो डिज़ाइन बनाया है वापस से, ताकि जो ये हर काम के लिए प्रतिबंध रहे और दूसरा जो डीजल है वो कस्टमर को कम से कम खपत करके ज़्यादा से ज़्यादा काम में बढ़ोतरी दे। तो इंजन के अंदर जैसे पहले ट्रैक्टरों में आपने देखा है कि पिस्टन कूलिंग स्प्रे जेट इस इस ट्रैक्टर के इंजन में लगा हुआ है। और सबसे जो खास चीज़ अभी के ट्रैक्टर में गियर प्रो के अंदर जो कंपनी ने इंडिया का फर्स्ट पहला ट्रैक्टर ऐसा है जिसके अंदर जो टर्बो चार्जर आपको मिल रहा है वो मिल रहा है वेस्ट गेट टर्बो चार्जर। यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस ट्रैक्टर के अंदर जो टर्बो चार्जर है वो वेस्ट गेट टर्बो चार्जर लगा हुआ है। अब बहुत सारे किसान ये भी पूछेंगे भी वेस्ट गेट क्या होता है। वेस्ट गेट टर्बो चार्जर का मैं आपको बता दूं कि नॉर्मल टर्बो में और इस टर्बो में बहुत ज़्यादा अंतर होता है। इसके अंदर एक वेस्ट वेस्ट गेट जो नाम है वो वेस्टेज के लिए होता है। आ, तो वेस्ट गेट टर्बो चार्जर क्या है, इसके बारे में थोड़ा मैं आपको बता देता हूँ। जब आपका TRACTOR फुल स्पीड में, फुल आरपीएम के ऊपर जब आपका TRACTOR चलता है तो TRACTOR का इंजन बहुत तेज़ी से जब घूमता है तो टर्बो चार्जर उससे बहुत ज़्यादा गुना जो स्पीड उसकी हो जाती है टर्बो चार्जर की। तो टर्बो चार्जर की जब स्पीड बढ़ती है तो वो ज़्यादा जो है हवा इंजन के अंदर दबा के डालता है। तो ज़्यादा हवा होने की वजह से अब जितनी कैपेसिटी इंजन की है उससे अगर ज़्यादा हवा उसके अंदर जाएगी तो इंजन को नुकसान हो सकता है और TRACTOR जो है आरपीएम लैग कर सकता है। तो इसके लिए John Deere कंपनी ने, आप देख सकते हो तो यहाँ पे एक, एक वाल लगाया हुआ है और ये वाल जो है इस पाइप के द्वारा जो आपकी इनलेट पाइप है उसके अंदर लगाया हुआ है, जहाँ से टर्बो की जो टरबाइन है, जो कंप्रेसर है, वो इसको प्रेशर करता है। अगर हवा ज़्यादा हो गई है, इंजन के अंदर हवा ज़्यादा है, वो हवा कहीं और नहीं निकल रही, तो इस पाइप के द्वारा इस वाल में आएगी और ये वाल दब जाएगा। ये जब वाल दबेगा उसके बाद क्या होगा कि TRACTOR का जो एग्जॉस्ट है, ये आप एग्जॉस्ट देख रहे हो, यहाँ पे ये बाल लगा हुआ है क्योंकि यहाँ से धुआँ निकलता है और यहीं पे टरबाइन घूमती है। तो एग्जॉस्ट क्या करेगा, डायरेक्ट इंजन से जो धुआँ आएगा वो टरबाइन में नहीं, डायरेक्ट वो साइलेंसर में चला जाएगा, ताकि जो इसकी स्पीड कम हो सके। अगर इसकी स्पीड कम होगी तो टर्बो चार्जर का जो स्पीड है वो कम हो जाएगा और हवा जितनी इंजन को चाहिए उतनी हवा मिल जाएगी। तो ये है इसके अंदर नई technology, main technology gear pro ट्रैक्टरों के अंदर जो कंपनी अभी दे रही है आपको। तो जी ये होगी इंजन की बात। अब मेन मुद्दे पे आते हैं। मेन मुद्दा है गियर प्रो। बहुत सारे किसानों ने TRACTOR चलाया हुआ है तिरपन दस नॉर्मल वाला, और ये TRACTOR के अंदर जो फीचर है, जो फंक्शन है, वो गियर प्रो के जो फंक्शन मैं आपको बता देता हूँ। गियर प्रो क्या चीज़ है। पहले TRACTOR के अंदर नौ प्लस तीन का गियर बॉक्स आता था। नौ प्लस तीन मतलब अभी यहाँ पे ए बी सी और डी, यहाँ पे आपको चार गियर दिखाई दे रहे हैं। जो नॉर्मल तिरपन दस था उसके, उसके अंदर आपको ए बी और सी तीन ही गियर उसके अंदर आपको मिलते थे। गियर प्रो के अंदर पहला फ़ायदा क्या हुआ है गियर प्रो लाने का, क्योंकि आपको हर गियर के अंदर आपको अलग-अलग स्पीड मिल जाएगी। ये TRACTOR जितना आप स्लो में चलाना चाहते हो उतना स्लो में चला सकते हो, जितना आप तेज़ चलाना चाहते हो उतना आप तेज़ चला सकते हो। सबसे ज़्यादा इसका फ़ायदा एग्रीकल्चर में जो बंदा TRACTOR चलाता है तो एग्रीकल्चर वाले को इसका फ़ायदा बहुत मिलेगा, क्योंकि इसके अंदर हर तरह की स्पीड जो है आपको हर तरह का इम्प्लीमेंट चलाने की जो स्पीड है इस तिरपन दस के अंदर या बावन दस के अंदर या चौवन जीरो पाँच के अंदर गियर प्रो मॉडलों में आपको मिल जाती है। मैं आपको इसका स्पीड चार्ट भी दिखाना चाहता हूँ, आप देखो।
स्पीड चार्ट के अंदर जो मेन जो गियर है इसका, जिसके अंदर आप कल्टीवेशन करोगे, वो सी टू गियर के अंदर ये अच्छे से चलेगा सी वन सी टू के अंदर। और उसके अलावा आप अपने एरिया के हिसाब से, अपनी मिट्टी के हिसाब से, अपने इम्प्लीमेंट के हिसाब से आप गियर चेंज कर सकते हैं। तो जिस भी गियर में आपको चलाना हो, उस गियर में आप चला सकते हो। सबसे आ, उसके बाद गियर प्रो की बात होगी ए बी सी डी तो ये चार गियर आए हैं, इसीलिए इसी का नाम गियर प्रो दिया गया है। उसके बाद इस TRACTOR में आपको डबल क्लच मिल जाएगा, डबल पीटीओ मिल जाएगा। ये जो लीवर है, ये फोर व्हील ड्राइव का लीवर है। तो इस TRACTOR में आपको फोर व्हील ड्राइव का लीवर यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। उसके बाद उसके बाद मैं दूसरी साइड की अगर बात करूँ तो यहाँ पे आपको सिंगल एससीवी का लीवर मिल जाएगा। उसके बाद ये पीसी लीवर, डीसी लीवर जो लिफ्ट कंट्रोल के लीवर हैं। उसके बाद मेन जो लीवर है TRACTOR का, ये पार्किंग पार्किंग और वन टू थ्री और रिवर्स। इसके अंदर जो मैंने गियर बताए थे आपको बारह प्लस चार का जो गियर बॉक्स है, बारह फॉरवर्ड और चार जो है रिवर्स के इसके अंदर स्पीडें आपको मिल जाती है। उसके बाद नीचे अगर आप ये देख रहे हो तो ये स्लिप गियर होता है TRACTOR का। अगर TRACTOR कहीं फंस जाए तो दोनों टायर एक समान पावर करते हैं, तो ये स्लिप गियर लगा हुआ है। स्लिप गियर भी आपको इस TRACTOR के अंदर मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे इम्प्लीमेंट लॉक आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप लिफ्ट को ऊपर करके कोई चीज़ भारी चीज़ को लिफ्ट के ऊपर लॉक करना चाहते हो तो इम्प्लीमेंट लॉक आपको यहाँ पे मिल जाएगा। उसके अलावा सिंगल एसी भी इस TRACTOR में लगा हुआ है। सिंगल एसी भी आप कोई भी हाइड्रोलिक की पीछे इम्प्लीमेंट चलाना चाहते हो तो उसके लिए ये सिंगल एसी भी जो लीवर है वो काम आता है। टायर की मैं बात करूँ तो इस TRACTOR में एमआरएफ टायर लगे हुए हैं सोलह नौ अट्ठाईस के टायर जो इसके अंदर आपको मिल जाएंगे। उसके बाद लिफ्ट की मैं बात करता हूं तो लिफ्ट के अंदर आपको 2000 केजी का जो लिफ्ट कैपेसिटी इस TRACTOR के अंदर मिल जाएगी। इसमें गियर प्रो के अंदर एक खास चीज़ और फीचर आ रहा है जो कि स्वे बार, दूसरे ट्रैक्टरों में स्वे चैन आती है तो ये स्वे स्वे बार जो है आपको इस TRACTOR के अंदर आपको मिल जाता है। उसके अलावा इस TRACTOR के अंदर जो डीजल टैंक है वो सत्तर लीटर का डीजल टैंक आता है। सत्तर लीटर का डीजल टैंक आप एक बार डीजल भरो और आपको बार बार डीजल भरने की ज़रूरत नहीं है। पीटीओ की अगर मैं बात करूं तो 540 और 540 ई दोनों पीटीओ और रिवर्स पीटीओ आपको तीनों ऑप्शन इस TRACTOR के अंदर मिल जाएंगे। सिंगल कंट्रोल वाल के वाल जहाँ लगे हुए हैं, इसमें आप TRACTOR के पीछे कोई भी इम्प्लीमेंट चलाओगे तो वो आपका यहाँ से आप हाइड्रोलिक उसका ले सकते हो। उसके बाद पीटीओ में आपको मैंने बताया है, जैसे इस TRACTOR की जो पीटीओ हॉर्स पावर है वो उनंजा पॉइंट पाँच हॉर्स पावर की जो पीटीओ प्रोड्यूस करता है John Deere 5310, जो कि पचपन हॉर्स पावर का इंजन है और उनंजा पॉइंट पाँच हॉर्स पावर की इस TRACTOR की पीटीओ है।
तो किसान भाइयों, सारे फीचर पुराने TRACTOR जैसे ही हैं। इसके अंदर जो मेन जो खास चेंजेस है वो इसका इंजन है। इस TRACTOR में 2100 आरपीएम का आपको इंजन मिलेगा। उसके बाद टर्बो चार्जर आपको वेस्ट गेट मिलेगा। गियर प्रो जो मॉडल है, गियर प्रो के अंदर आपको ए बी सी डी चार गियर मिल जाएंगे, जिसके अंदर आपकी टोटल 16 स्पीड हो जाती है। उसके अलावा इसके अंदर ऑप्शनल TRACTOR भी आते हैं, जिससे टिल्ट स्टेयरिंग लेना, लेना चाहता हो कोई, एम क्यू आर एल लेना चाहता हो, E Q R L, sorry E Q R L कोई बंदा लेना चाहता हो, तो वो उस हिसाब से इसका प्राइस बढ़ जाएगा। और बहुत सारे लोग अभी सवाल करेंगे जी कितने प्राइस में ये TRACTOR मिलेगा। आपको पहली चीज़ बता दूं कि 5310 गियर प्रो जो है ये TRACTOR अभी आ, कुछ स्टेटों के लिए अवेलेबल नहीं है, जैसे कि पंजाब, हरियाणा, राजस्थान के लिए ये TRACTOR अभी आ, नहीं मिल रहा है। तो कोई भी जानकारी आपको इस TRACTOR के बारे में चाहिए तो आपको आपके पास में जो भी आपका डीलर है, John Deere का डीलर है, आप वहाँ पे जाओ, आपको रेट और TRACTOR कब आप ले सकते हो, जहाँ बुकिंग करवा सकते हो, तो वो सारी जो जानकारी है आपको आपके पास के जो डीलर हैं वो सबसे अच्छे से बता सकेंगे। क्योंकि आप यहाँ पे रेट पूछते हो और बहुत सारी स्टेटों में रेट का भी फ़र्क होता है और कामकाज का भी फ़र्क होता है, तो वो सब जगह पे सामान्य लागू नहीं होती। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। आपने बहुत लोगों ने फरमाइश की थी भी गियर प्रो 5310 का वीडियो बनाओ।